Hi hello everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel. मैं हूं Harshika and yes it's Sunday and Sunday is the fun day. तो आज हम लोग भी संडे को एंजॉय करने के लिए प्रयागराज आए हैं, it means Allahabad आए हैं। तो मॉर्निंग से हम लोगों का थोड़ा सा आउटिंग, घूमना फिरना, दिस that वो सब हम लोग कर रहे थे। एंड जो लास्ट संडे था, एक्चुअली न्यू ईयर के दिन हम लोग कहीं निकल भी नहीं पाए थे क्योंकि उस दिन बहुत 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 ज़्यादा ठंड थी। तो ऋत्वी के साथ निकलना मैनेज नहीं हो पाया उस दिन। तो हम लोग आज आए हैं संडे को। सो, यहाँ पे जो हम लोग प्रयागराज आए तो लाइक थोड़ा सा जो प्रयागराज का फेवरेट फेवरेट चीज़ है, लाइक यहाँ का डोसा एंड लाइक चाय, ये सब चीज़ें हम लोगों ने की। एंड उसके बाद जस्ट शाम को हम hotel में आ गए एंड hotel में अभी हम लोग रुके हैं। तो मैंने सोचा कि आप लोगों को थोड़ा सा अपडेट दे दें, आपको दिखा दे, लाइक होता है hotel का tour दे दे कि हाँ कैसा है हमारा hotel एंड कैसा रहा हमारा दिन। सो दिन जो था वो बहुत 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 ही ज़्यादा अच्छा था। फुल्ली इंजॉय कर रहे हैं, रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। एंड पहले प्लान था कि सिर्फ यही आएंगे इलाहाबाद एंड मैं और ऋत्विक, क्योंकि ठंड भी बहुत ज़्यादा थी तो घर पे रुकेंगे, बट स्टिल इन्होंने फोर्स किया कि नहीं चलो थोड़ा सा इंजॉय कर लो। एंड I was like हाँ रिजल्ट की वजह से भी थोड़ा सा बहुत बहुत थोड़ा सा कह सकते हैं या बहुत ज़्यादा भी कह सकते हैं कि थोड़ा सा माइंड है डिस्टर्ब था। तो मैंने सोचा कि हाँ चल के थोड़ा सा चिल आउट कर लेते हैं। तो आइए मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसा है मेरा रूम एंड कैसा था मेरा दिन। तो दिन was very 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 happy and जो दिन था वो बहुत ज़्यादा अमेजिंग था। तो हम लोगों ने बहुत अच्छे से ये दिन सेलिब्रेट किया। सेलिब्रेट क्या करना है, <laughs> अच्छे से चिल किया। एंड आइए आपको दिखाते हैं अपना hotel.
सो, ये रहा हमारा hotel जहाँ पे हम स्टे किए हैं और ये हम लोगों ने चेक इन कर लिया है। एंड उसके बाद जस्ट मैं बाहर आई थी एंड मैंने सोचा कि रिकॉर्ड कर लेते हैं एंड जस्ट आप लोगों को दिखाएंगे, अपने hotel का tour देंगे कि हाँ कैसा है। सो, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। आ, मैंने बाहर से तो आपको दिखाई दिया कि कितना खूबसूरत लग रहा है एंड कितनी ग्रीनरी, वाओ, जस्ट बहुत बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल। तो हमने जस्ट ये एंट्रेंस है जहाँ पे हमने चेक इन किया है अभी एंड हमको तो रूम अलॉट हो चुका है। And this is like reception area and जो मेरा रूम है वो सेकंड फ्लोर पे है। तो वैसे तो यहाँ पे लिफ्ट भी है बट uh, मैं सीढ़ियों से जा रही हूँ। एंड यहाँ पे इनका ये रेस्टोरेंट है hotel में है फर्स्ट फ्लोर पे। सो, जो मेरा रूम है वो तो सेकंड फ्लोर पे है तो मुझे चढ़ के जाना पड़ेगा। वैसे तो मैं लिफ्ट ले सकती थी बट लिफ्ट ले लेती तो आप लोगों को दिखाई नहीं देता कि हाँ hotel जो है काफ़ी अच्छा है, खूबसूरत सा hotel है। And this is lobby and जो मेरा रूम है वो तो बिल्कुल बिल्कुल लास्ट में है। सो, इतनी <laughs> इतने ज़्यादा रूम है यहाँ पे एंड जो इंटीरियर है वहाँ का काफ़ी अच्छा है एंड बहुत ज़्यादा क्लीन है, साफ़ सुथरा भी है एंड बहुत बहुत ओके। मेरा रूम आ गया, this is one zero nine and ये रूम लॉक है एंड uh, मेरे पास लाइक uh, कार्ड है, हम ओपन कर सकते हैं इसको, जो कि आ, मुझे लगता है ये <laughs> वाईफाई से कनेक्टेड था सो लाइक ओके ओपन हो गया है। So this is my room and मुझे काफ़ी पसंद आया डबल बेड का रूम है ये। एंड इंटीरियर भी काफ़ी अच्छा है काफ़ी खूबसूरत है लाइटिंग भी काफ़ी अच्छे से की गई है सब कुछ मैचिंग का है आप देखोगे तो यहाँ पे बेड है कर्टेन है एंड इवन जो वुडन का इन्होंने इंटीरियर किया है वो भी मैचिंग का बिल्कुल किया है। सो, जो लाइक होता ना है कि एक वाइब्स जो आती हैं जब आप रूम में आओ तो काफ़ी काफ़ी अच्छी वाइब्स थी। एंड टीवी तो ऑन कर दिया था भैया ही आए थे वही टीवी ऑन करके गए थे अभी तक हम लोगों ने कुछ देखा नहीं जस्ट ऑन करके। This is the cupboard and छोटा सा है बट अच्छा है इसमें मैंने अपना बैग वैग रख दिया है। सो, <laughs> क्योंकि ऑलरेडी हम रूम में एक बार आ चुके थे एंड उसके बाद जस्ट मैंने सोचा कि हाँ आप लोगों को दिखा देते हैं तो दिस इज़ ब्लोअर वो हमने डिमांड किया था क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा है तो इसलिए ब्लोअर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था यहाँ बहुत ज़्यादा ठंड है आज। So this is sofa set जो डबल सीटर है सिर्फ दो लोग बैठ सकते हैं एंड टेलीफोन नंबर है यहाँ पे रेस्टोरेंट का दिया हुआ है मेन्यू अगर कुछ ऑर्डर करना है तो हम इन बिटवीन भी मंगा सकते हैं। सो दिस इज़ टेबल जो हमारे पास है यहाँ पे एंड केटल वगैरह के साथ सब कुछ दिया है। कर्टन भी काफ़ी खूबसूरत है एंड uh, चारों तरफ है। सो रूम बड़ा है छोटा नहीं है डबल बेड के हिसाब से काफ़ी अच्छा रूम है एंड डेकोरेशन भी अच्छी है। तो <laughs> this was all the room.
And अभी हम लोग जब यहाँ पहुँचे हैं तो जस्ट अभी बस रेस्ट करने का मन कर रहा है क्योंकि बहुत ज़्यादा लेट भी हो गया है एंड इट्स काफ़ी लेट नाइट हो गई है। तो लाइक बहुत ज़्यादा मन भी नहीं कर रहा है कि हाँ अब कहीं बाहर जाएं क्योंकि अब तो यहीं स्टे करना है। एंड लाइक मैं मैंने जब मैं सुबह पैकिंग कर रही थी तो हाँ मैंने अपना ट्राईपॉड एंड मेरा माइक जो है वो मैंने रख लिया था साथ में। मुझे लगा कि शायद कोई भी ऐसा मोमेंट हो, रुकने का कोई प्लान नहीं था हम लोगों का, बट ये है कि हाँ घूमते काफ़ी लेट हो गया था तो ये सोचा था कि हाँ काफ़ी लेट हो जाएगा तो हाँ रुक जाएंगे, तो उस हिसाब से हम लोग तैयारी करके आए थे क्योंकि अब अगर आप बेबी को लेके जा रहे हो कहीं तो आपको उस हिसाब से अपने लिए नहीं सही तो बेबी के लिए तो आपको उतना सारा अरेंजमेंट करना ही होगा। सो स्टिल जो दिन था वो काफ़ी अच्छा था एंड काफ़ी ज़्यादा थक भी गए हैं। आप चेहरा देख सकते हैं कैसे सारा दिन घूम घूम के <laughs> लाइक होता है ना कि हम कह सकते हैं हुलिया बना रखा है हम लोगों ने अपना। एंड लाइक अभी ऋत्वी है वो भी इंजॉय कर रही है यहाँ पे एंड हम लोग भी इंजॉय कर रहे हैं। एंड बिल्कुल बैक ऑफ द माइंड जो है वो रिजल्ट हमेशा चलता रहता है, तो ऑब्वियस सी बात है वो अभी भी चल रहा है। एंड <laughs> क्या बताएं, जस्ट अभी इट्स संडे एंड मंडे का दिन निकलेगा, उसके बाद ट्यूसडे को तो हमारा रिजल्ट आ ही जाना है, तो जस्ट वेट कर रहे हैं। एंड उसके इन बिटवीन हम थोड़ा सा चिल कर रहे हैं कि हाँ थोड़ा थोड़ा सा चिल कर लें एंड जस्ट रिजल्ट आएगा एंड जो भी बम फूटना होगा वो बिल्कुल फूटेगा ही। <laughs> So thank you for watching this video. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। Thank you.